सर्वप्रथम तो जय श्री कृष्ण। आज हम लोग एक कथा सुनेंगे। कथा बड़ी ही धार्मिक, मार्मिक तथा आध्यात्मिक है। इस कथा को बड़े ही ध्यान से आप सुने, क्योंकि किसी भी कथा को ध्यान से सुनने पे ही कथा समझ में आता है तथा कथा का आनंद भी आता है। तो चलिए कथा को सुनते हैं। देवशत्रु तारकासुर के तीन पुत्र थे। उनके नाम थे विद्युन्माली, तारकाक्ष और कमलाक्ष। शिवपुत्र कुमार कार्तिकेय ने जब तारकासुर को मार डाला, तब तारकासुर के पुत्र अत्यंत दुखी हुए। उन शवों ने संपूर्ण भोगों का त्याग दिया तथा मेरु पर्वत पर जाकर ब्रह्मा जी की प्रसन्नता के लिए वे कठोर तप करने लगे। हजारों वर्षों की उग्र तपस्या के पश्चात लोक पितामह ब्रह्मा प्रकट हो गए। उन्होंने तारक पुत्रों से कहा, दैत्यो, तुम्हारी तपस्या से मैं प्रसन्न हूँ। बताओ, इस घोर तप के द्वारा तुम लोग कौन सा मनोरथ सिद्ध करना चाहते हो? ब्रह्मा जी की बात सुनकर उन तीनों ने अंजलि बांधकर श्रद्धा पूर्वक उनके चरणों में प्रणाम किया और बोले, देवेश, यदि आप हम पर प्रसन्न हैं और हमें वर देना चाहते हैं तो यह वर दीजिए कि कभी भी मृत्यु हमारे पास न भटके, हम अजर अमर हो जाएं।
ब्रह्मा जी ने कहा, असुरों, अमरत्व किसी को नहीं मिल सकता। अतः तुम लोग अपना यह विचार छोड़कर इसके अतिरिक्त अन्य कोई वर जो तुम्हें रुचता हो मांग लो। दैत्यों ने कहा, भगवान, यद्यपि हम प्रबल पराक्रमी हैं, तथापि हमारे पास कोई ऐसा घर नहीं है जहाँ हम शत्रुओं से सुरक्षित रहकर सुखपूर्वक निवास कर सके। अतः आप हमारे लिए ऐसे तीन नगरों का निर्माण करा दीजिए जो संपूर्ण शक्तियों से संपन्न हो तथा देवता भी जिसका भेदन न कर सके। विद्युन्माली ने वज्र के समान कठोर लोहे का, तारकाक्ष ने स्वर्णमय और कमलाक्ष ने चांदी के बने हुए अत्यंत विशाल नगर की याचना की। फिर उन्होंने कहा, ब्राह्मण, ये तीनों पुर मध्याह्न के समय अभिजीत मुहूर्त में चंद्रमा के पुष्य नक्षत्र पर स्थित होने पर एक स्थान पर मिला करें और आकाश में नीले बादलों पर स्थित होकर एक क्रमशः एक के ऊपर एक रहते हुए लोगों की दृष्टि से ओझल रहे। भगवान शंकर के अतिरिक्त इन नगरों का कोई भेदन न कर सके। ब्रह्मा जी ने तथास्तु कहकर मैदानों को उन विचित्र नगरों के निर्माण की आज्ञा दे दी।
मैंने अपने तपोबल से वैसे नगर निर्मित किए और तारकासुर के तीनों पुत्र सुखपूर्वक उन सुरक्षित नगरों में रहने लगे। आगे चलकर उन असुरों ने देवताओं को परास्त कर तीनों लोकों को अपने अधीन कर लिया। समस्त सिद्ध स्थानों को नष्ट भ्रष्ट करते हुए वे धर्म का नाश और अधर्म का विस्तार करने लगे। इन दैत्यों के अत्याचार से दुखी होकर संपूर्ण देवता और ऋषिगण ब्रह्मा तथा विष्णु के साथ महेश्वर शिव की शरण में गए। वहाँ उन लोगों ने महादेव से तारक पुत्रों के अत्याचार से मुक्ति दिलाने की प्रार्थना करने लगे। करुणा सागर शिव ने देवों को आश्वस्त करते हुए विश्वकर्मा से एक सर्वदेवमय दिव्य रथ निर्मित कराया। ब्रह्मा जी ने उसमें वेद रूपी अश्वों को जोत कर उसे शिव जी को समर्पित किया। शिव जी का दिव्य धनुष और बाण उसमें रखा गया। वह रथ अनेक आश्चर्यों से युक्त था। स्वयं पितामह ब्रह्मा सारथी बने। उस अद्भुत रथ पर सवार होकर महेश्वर शिव त्रिपुर के निकट पहुँचे। कालवश उस दिन तीनों पुर एक सिद्ध में आ गए थे।
शिव जी ने अपने दिव्य धनुष पशुपात अस्त्र से उस पर प्रहार किया। उस समय अभिजित मुहूर्त चल रहा था। देखते ही देखते त्रिपुर जलकर राख बन गया। देवता लोग भगवान महेश्वर की जय जयकार करने लगे। उस समय भी जो दैत्य शिव पूजा में तत्पर थे, वे सब अगले जन्म में शिवगणों के अधिपत्य हुए। तो आज हम लोगों ने इस कथा को सुना। फिर किसी दिन किसी और कथा के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए जय श्री कृष्ण, जय श्री कृष्ण।